दोस्तों, मैं बात करने वाला हूँ आप लोगों से वो भी Bhool Bhulaiyaa 3 के बारे में। Day 6 में इस फिल्म ने वाकई में काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स किया है। सिंघम अगेन आज अलग तरीके से बिहेव कर रही थी, ऐसा लग रहा था एकदम कोई कॉमन फिल्म है, बचकानी फिल्म ऐसा बिहेव कर रही थी। लेकिन, अ, Bhool Bhulaiyaa 3 फिर भी अपनी लगाम थामे हुए थी और अच्छा पकड़ बना कर रखी थी बॉक्स ऑफिस पर। और आंकड़े ये सब कह रहे हैं, मैं खुद नहीं कह रहा हूँ और मैं खुद हैरान हूँ कि Bhool Bhulaiyaa 3 इतना बढ़िया कैसे परफॉर्म कर रही है। बट मैं फिल्म के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मैं कभी भी कोई फिल्म या उसके कलेक्शन के ख़िलाफ़ नहीं रहता हूँ। फिल्म अच्छी हो तो अच्छा बोलता हूँ, बुरी हो तो बुरी बोलता हूँ। मैंने बाहुबली टू, माफ़ करना, Bhool Bhulaiyaa 2 को भी एवरेज कहा था, इस फिल्म को भी मैंने एवरेज कहा है और ये चल रही है, अच्छी बात है। 14% ऑक्यूपेंसी इसकी मॉर्निंग शो की थी, आफ्टरनून शो की occupancy 20%, evening show की occupancy 29%, night show की ऑक्यूपेंसी 40 से 41% के आसपास नज़र आ रही है। इसकी एवरेज ऑक्यूपेंसी पूरे दिन की 26% तक की नज़र आ रही है और इसका कलेक्शंस जो होता हुआ नज़र आया है आज, चलिए आपको वो अब बताता हूँ। दोस्तों, इसका कलेक्शंस भी 11 से 11.5 करोड़ के बीच में आने वाला है, उससे ज़्यादा उम्मीद मत करिएगा, बिल्कुल सिंघम अगेन की तरह ये भी परफॉर्म कर रही है। ऐसे में ये फिल्म आज ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ चौवन करोड़ इक्यानवे लाख से 155 करोड़ इकतालीस लाख के बीच में कमाई कर सकती है, यानी कि one fifty four point four one, one fifty four point nine one crore से one fifty five point four one crore के बीच में। यानी कि सिंघम अगेन का कलेक्शंस चांसेस है कि छठे दिन Bhool Bhulaiyaa 3 से नीचे गिर जाए। अगर नहीं गिरेगा तो लगभग सिमिलर कलेक्शंस आने वाले हैं। ट्रेड तो लगातार 2-3 दिन से लगातार सेम कलेक्शंस दे रहा है दोनों ही फिल्मों के, लेकिन प्रोड्यूसर्स कलेक्शंस में डिफरेंस है। ये क्यों है, इसके सवाल का जवाब भी आपको मिलेगा, आपको मतलब आपके पास रहेगा तो मुझे बताइएगा। और एक और सवाल ये है मेरा कि फिफ्थ डे के कलेक्शंस में 3 करोड़ का डिफरेंस आया है ट्रेड और प्रोड्यूसर्स में सिंघम अगेन का, और Bhool Bhulaiyaa का लगभग लगभग 2.5 करोड़ के आसपास डिफरेंस आया है सिर्फ एक ही दिन के कलेक्शंस में। इसका किसके पास आंसर होगा तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और मैंने अपने कम्युनिटी में भी ये शेयर किया इन्फॉर्मेशन, आपको क्या लगता है इस बारे में ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। धन्यवाद।